जो ज़रूरी चीज़ें थी Digestive System से रिलेटेड, वो मैं तीन लास्ट के तीन वीडियोस में आपको बहुत ही सिस्टमेटिक ढंग से सब कुछ मैं एक्सप्लेन करके बता चुका हूँ। और जो आपका इस रिस्पांस मिल रहा है वो भी बहुत ही, उससे मुझे बहुत खुशी हो रही है कि आपको आप इसको पसंद कर रहे हैं। आप चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करें और अपने दोस्तों के बीच इसको शेयर भी करते रहें। आज हम क्या करेंगे कि Human Digestive System पे जितने भी क्वेश्चंस पूछे गए प्रीवियस ईयर में और उसके अलावा कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स, उनको बहुत क्विकली रिवाइज करेंगे, जिससे हमारा ये, क्योंकि कोई भी चैप्टर अगर हम पढ़ते हैं, कोई भी टॉपिक पढ़ते हैं, तो उससे रिलेटेड क्वेश्चंस हमको सॉल्व कर लेने चाहिए, जिससे रिवीजन के साथ साथ ही जो है हमारे फैक्ट्स जो है मजबूत हो जाएं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। आ, पहला शुरुआत करते हैं फैक्ट्स से जो है। तो शरीर में कैल्शियम और फास्फोरस उपापचय, उपापचय मेटाबॉलिज्म होता है। कहीं भी हिंदी इंग्लिश की प्रॉब्लम होगी वो मैं आपको बताता रहूँगा। तो उपापचय के लिए जिम्मेदार हार्मोन जो होता है वो किस ग्रंथि से स्रावित होता है? तो कैल्शियम और फास्फोरस का जो मेटाबॉलिज्म होता है वो पैराथायराइड ग्लैंड से, यानी जो पैराथायराइड ग्लैंड है हार्मोन है उससे जो पैराथायराइड ग्लैंड से स्रावित होता है। और हार्मोन कौन सा होता है? थायरॉक्सिन। फिर मनुष्य में छोटी आंत की लंबाई लगभग कितनी होती है? छः से आठ मीटर होती है। ये मैं अपने पहले ही लेक्चर में Digestive System का मैंने बताया था। मनुष्य के आहार नाल में दो अवशोषी अंग कौन कौन से होते हैं? एक तो सीकम होता है और एक होता है वर्मीफॉर्म अपेंडिक्स। ये दोनों अब जो है मनुष्य में पाए तो जाते हैं, लेकिन इनका कोई रोल नहीं रह गया, ये केवल अवशेषी अंग बनकर रह गए हैं। सीकम में क्या होता था? सीकम में जो है पहले सेलुलोज के डाइजेशन से संबंधित ये होता था, लेकिन सेलुलोज का डाइजेशन आप जानते हैं कि जैसा कि जो है जानवरों में होता है और मनुष्य में सेलुलोज का पाचन कोई बिल्कुल भी नहीं होता है। फिर छोटी आंत किन ग्रंथियों द्वारा आंतरस स्रावित करती है? तो छोटी आंत में जो है जो भी डाइजेस्टिव डाइजेस्टिव जूसेस सिक्रीट होते हैं वो ब्रूनर्स ग्लैंड कहलाती हैं। ब्रूनर ब्रूनर्स ग्लैंड्स द्वारा जो है इसका स्रावण होता है। शिशुओं में सर्वप्रथम कौन सा दांत निकलता है? तो मध्यवर्ती मिडिल इंसाइजर जो होता है वो निकलता है सबसे पहले बच्चों में। फिर दांत का सबसे बाहरी कठोर भाग किस भाग किसका बना होता है? तो डेंटीन होती है। डेंटीन जो है कठोर भाग होता है और उसके ऊपर जो परत होती है सबसे मजबूत जिसको शरीर का है वो माना जाता है हिस्सा, वो एनेमल होती है। ये दांत का शिखर या क्राउन की जो बाहरी परत होती है इसको इनेमल कहते हैं। इनेमल एक प्रोटीन है और ये बहुत ही ज़्यादा मजबूत होती है। फिर मुख गुहा या जिसको बक्कल कैविटी हम कहते हैं इंग्लिश में, का एंजाइम टायलिन जो होता है, और इसको एमाइलेज भी कहते हैं, स्टार्च में किस चीज़ में बदलता है? तो ये स्टार्च को माल्टोज में बदलता है। ये सब मैं बता चुका हूँ, बस केवल रिवीजन के लिए आप देखते रहिए। आमाशय की भित्ति से कौन सा हार्मोन स्रावित होता है? गैस्ट्रिन। गैस्ट्रिन हार्मोन जो है आमाशय की जो अंदरूनी भित्ति होती है वहाँ से उसका स्रावण होता है। फिर आंत रस में पाया जाने वाला एंजाइम इरेप्सिन प्रोटीन को किस में तोड़ेगा? तो प्रोटीन को पॉलीपेप्टाइड, प्रोटीन के किस अवस्था पर क्रिया करता है, क्वेश्चन ये है, तो पॉलीपेप्टाइड पे क्रिया करता है। अग्नाशय को अग्नाशय रस स्रावित करने के लिए कौन सा हार्मोन, मतलब अग्नाशय यानी पैनक्रियाज को पैनक्रियाटिक जूस सिक्रीट करने के लिए कौन सा हार्मोन उत्प्रेरित करता है? तो यहाँ पर सेक्रेटिन हो जाएगा सही जवाब इसका। सेक्रेटिन हार्मोन जो है पैनक्रियाटिक जूस कर सिक्रीट करने के लिए स्टिमुलेट स्टिमुलेट करता है। फिर हिपैटोक्राइन नामक हार्मोन कहाँ से स्रावित होता है? तो ये ग्रह ग्रहणी या डिओडेनम से स्रावित होता है हिपैटोक्राइन। पूर्ण पाचक रस की संज्ञा किसको दी गई है? अग्नाशयी रस को। ये मैंने बहुत डिटेल में बताया था अपने थर्ड लेक्चर में, क्योंकि इसमें क्या होता है, ग्लूकोज या शुगर जिसे आप कहते हैं और प्रोटीन, तीनों का पाचन होता है, इसीलिए इसको पूर्ण पाचक रस की संज्ञा दी जाती है, अग्नाशय रस। या फिर यकृत में ग्लाइकोजन को ग्लूकोज में कौन परिवर्तित करता है? तो ग्लूकेगॉन हार्मोन होता है, ग्लूकेगॉन। आप ये भी जानते हैं कि जो ग्लाइकोजन होता है कहाँ कहाँ पर हमारे स्टोर होता है? तो वो यकृत में स्टोर होता है। ये भी क्वेश्चन आया हुआ है। एक साथ अंतःस्रावी एवं बहिःस्रावी, मतलब ऐसी एक ग्रंथि जो दोनों का काम करती है, तो अग्नाशय। कई बार क्वेश्चन आया है पैनक्रियाज, इसको आपको भूलना नहीं, पैनक्रियाज ही एक ऐसी ग्लैंड है जो इंडोक्राइन भी है और एक्सोक्राइन भी है। हिपैरिन नामक प्रोटीन का निर्माण कहाँ होता है? यकृत में होता है। हिपैरिन का यूज क्या होता है? हिपैरिन प्रोटीन तो है ही है, साथ ही में एक हार्मोन भी है। हिपैरिन क्या करता है? जो हमारी ब्लड होती है उसको जमने से रोकता है, ब्लड को हमेशा लिक्विडिफाई रखता है और जमने से रोकता है। पैरोटिड ग्लैंड्स कहाँ पाई जाती हैं? तो मैंने बताया था कि जो है आ, तीन तरह की सलेवरी ग्लैंड्स होती हैं। तो पैरोटिड ग्लैंड्स जो होती हैं वो कान के नीचे, अगर मानव शरीर का ये शरीर है और इस तरह से अगर हम ड्रॉ करें तो ये जो कान है इसके नीचे यहाँ पर जो है पैरोटिड ग्लैंड पाई जाती है। और अगर ये आहार नाल यहाँ से मान लीजिए शुरू होती है तो सबलिंगुअल ग्लैंड कहाँ पाई जाती है? जबान के नीचे, जबान के दोनों साइड। और मैंडिबुलर जो है वो उसके ऊपर। तो पैरोटिड ग्लैंड जो है यहाँ कानों के पास पाई जाती है। फिर पांच पदार्थों का अवशोषण की इकाई क्या है? विलाई। विलाई मैंने बताया था कि छोटी आंतों की दीवारों में इस तरह की संरचना अंदरूनी पाई जाती है, उसको विलाई कहते हैं। तो इसी में जो है पचा हुआ भोजन हमारा अवशोषित होकर सीधे रक्त में पहुंच जाता है। लेकिन वसीय और और ग्लिसरॉल, मतलब अगर हम ग्लूकोज की बात करें और ग्लूकोज शुगर से मतलब जो बनता है वो ग्लूकोज, तो इसका पाचन तो जो है विलाई के द्वारा हो जाता है। लेकिन जो फैटी एसिड और ग्लिसरॉल होता है, जो फैट के ही प्रोडक्ट होते हैं, इनका लसीका कोशिकाओं द्वारा यानी लिम्फ सेल लिम्फ सेल्स द्वारा इसका लिम्फ लिम्फ सेल्स द्वारा इसका अवशोषण होता है। भूख तथा तृप्ति, मतलब हमको भूख कब लगी और हमारा पेट भर गया है, ये जो है ये जो संवेदनाएं होती हैं इसका नियंत्रण हाइपोथैलेमस जो ह्यूमन ब्रेन का पार्ट है वो उसके द्वारा नियंत्रित किया जाता है। फिर विटामिन ए और डी कहाँ संचित रहता है? तो विटामिन ए और डी का संचय लीवर में होता है या यकृत में होता है। इंसुलिन के अधिक स्रावित होने से कौन सा रोग हो जाता है? तो हाइपोग्लाइसीमिया हो जाता है। अगर इंसुलिन का बहुत ज़्यादा स्रावण होगा तो हमारे शरीर में जो है रक्त में ग्लूकोज की मात्रा बहुत ज़्यादा कम होने लगेगी और उससे क्या होगा, ग्लूकोज कम होने से हमारे शरीर जो है शिथिल पड़ जाएगा और हम बेहोशी की अवस्था में जाने लगेंगे। इसी कंडीशन को हाइपोग्लाइसीमिया कहते हैं। इंसुलिन की खोज किसने की थी? तो बैंटिंग एंड बेस्ट ने नाइनटीन ट्वेंटी वन में इंसुलिन की खोज की थी। मल या जो जो हमारा मल पदार्थ होता है, अनडाइजेस्टेड फूड जो है वो में दुर्गंध किसके कारण होता है? तो इंडोल और स्कैटॉल नामक दो अमीनो एसिड्स होते हैं, उसके कारण जो है इसमें दुर्गंध आती है। फिर स्वस्थ मनुष्य के शरीर में कितना आंतरिक रस लगभग स्रावित होता है? तो डेढ़ से दो लीटर जो है आंतरिक रस, मतलब इंटेस्टाइनल जूस जो छोटी आंत में सिक्रीशन होता है जिसका, तो ये डेढ़ से दो लीटर जो है प्रतिदिन स्रावित होता है। जठर रस या गैस्ट्रिक जूस जिसे हम कहते हैं, जो आमाशय या आमाशय की ग्रंथियों द्वारा स्रावित होता है, तो उसमें कौन सी ग्रंथियां होती हैं? पायलोरिक ग्रंथियां जो होती हैं। पायलोरिक वो रीजन होता है जहाँ पर स्टमक और छोटी आंत का मिलन होता है, तो उसके ये स्टमक अगर इसको हम मान लें और नीचे छोटी आंत का जो प्रा, प्रारंभ होता है यानी डिओडेनम, तो दोनों का जो ज्वाइंट होता है उसको हम पायलोरिक ग्रंथियां कहते हैं। आमाशय में किन पाइलोरिक ग्रंथियां उसी में पाई जाती हैं, सॉरी उसको कहते नहीं है, उसको पाइलोरिक रीजन कहते हैं। आमाशय में किन कोशिकाओं से हाइड्रोक्लोरिक अम्ल का स्रावण होता है? तो एच सी एल जो होता है वो आमाशय में होता है स्रावित, आप जानते ही जानते हैं। तो ऑक्सीटिन ऑक्सिंटिक जो सेल्स होती हैं इनके द्वारा इसका स्रावण होता है। किस रस में कोलेस्ट्रॉल पाया जाता है, मतलब ऐसा कौन सा गैस्ट्रिक जूस में कोलेस्ट्रॉल पाया जाता है? तो पित्त में या बाइल में कोलेस्ट्रॉल पाया जाता है। जहां मैंने सेकंड वीडियो में जो है आपको बाइल का कंपोजिशन दिखाया था, वहां पर मैंने स्पेशली मेंशन किया था कि इसमें कोलेस्ट्रॉल पाया जाता है। पित्त में कौन सा एंजाइम पाया जाता है? तो पित्त में कोई भी एंजाइम नहीं पाया जाता है। फिर कुछ और क्वेश्चंस लेते हैं। मानव पाचन तंत्र से जुड़ी ग्रंथियों के नाम बताइए। तो इसमें अगर सही आंसर देखा जाए तो लार ग्रंथियां जो हमारे मुख में पाई जाती हैं, यकृत और अग्नाशय, ये ग्रंथियां हैं। और ये भी ग्रंथियां हैं लेकिन यहाँ तीनों एक साथ आ रहे हैं, तो बेटर ऑप्शन यही है। फिर मानव पाचन तंत्र की प्रक्रिया में शामिल चरणों का सही क्रम में व्यवस्थित कीजिए। तो सबसे पहले क्या होता है, हम भोजन का अंतर्ग्रहण करते हैं यानी इंजेशन करते हैं, फिर उसका पाचन होता है, फिर उसका छोटी आंत में अवशोषण होता है, अवशोषण के बाद आत्मसात मतलब विलाई द्वारा उसको आत्म अवशोषण करके उसके बाद जो है वो ब्लड में मिल जाता है, तो इसको आत्मसात कहते हैं। विसर्जन मतलब जो है बड़ी आंत से होता हुआ रेक्टम के माध्यम से एनस से जो है अनडाइजेस्टेड वेस्टेज मटेरियल जो होता है शरीर से बाहर निकल जाता है। शरीर के किस अंग में प्रोटीन का पाचन शुरू होता है? तो प्रोटीन का पाचन सबसे पहले स्टमक में शुरू होता है। स्टमक में आप जानते हैं कि जो है जो गैस्ट्रिक जूस सिक्रीट होता है, गैस्ट्रिक जूस में जो एंजाइम्स होते हैं उसमें जो है स्टमक प्रोटीन का पाचन वहीं से शुरू हो जाता है। हाइड्रोक्लोरिक एसिड का क्या काम है? तो हाइड्रोक्लोरिक एसिड आप जानते हैं कि स्टमक से ही सिक्रीट होता है, जहाँ से गैस्ट्रिक जूस सिक्रीट होता है। यह पेप्सिन एंजाइम को प्रभावी बनाता है, बिल्कुल सही है। या भोजन के साथ पेट में प्रवेश कर सकने वाले बैक्टीरिया को मारता है, ये भी बिल्कुल सही है। तो आंसर क्या होना चाहिए, वन एंड टू। फिर नेक्स्ट आगे देखते हैं कौन से क्वेश्चंस हैं। भोजन प्रणाली के सबसे बड़े हिस्से का नाम बताइए। तो सबसे बड़ा हिस्सा अगर बात की जाएगी तो छोटी आंत है, क्योंकि ये लंबाई में भी सबसे बड़ी बड़ा है और उसके अलावा सबसे बड़ा काम यानी भोजन का जो पूर्ण पाचन होता है वो यहीं पर होता है। फिर अगला क्वेश्चन ही यही है कि पूर्ण पाचन कहाँ होता है? छोटी आंत में होता है। यकृत द्वारा निकलने वाले बाइल जूस का क्या काम होता है? तो ये भोजन को क्षारीय बनाता है, क्योंकि उसके पहले वो आम्लीय माध्यम होता है। आम्लीय कैसे होता है? जो लार होता है वो भी आम्लीय होता है। लार के बाद सेकंड क्या मिलता है? गैस्ट्रिक जूस। गैस्ट्रिक जूस और एच सी एल, ये दोनों कहाँ से? जो हमारे आमाशय में मिलते हैं। तो ये सब अभी यहाँ तक मीडियम एसिडिक होता है। उसके बाद बाइल जूस जो होता है वो जब क्रिया करता है इस पर तो वो अल्कलाइन हो जाता है। किस हिस्से में भोजन अवशोषित होता है? तो आप पता है कि छोटी आंत में भोजन का अवशोषण होता है। यकृत में कार्बोहाइड्रेट के रूप में सिंचित अपचा भोजन क्या कहलाता है? ग्लाइकोजन। ग्लाइकोजन का स्टोरेज कहाँ पर होता है? यकृत यानी लीवर में स्टोरेज होता है। और ये कार्बोहाइड्रेट का ही फॉर्म होता है ग्लाइकोजन, जो पूरी तरह से पचा नहीं होता, उसको बाद में फिर उस पर क्रिया हो। फिर और हम कुछ क्वेश्चंस लेते हैं कि ट्रिप्सिन क्या करता है शरीर में। तो ट्रिप्सिन जो होता है प्रोटीन को पेप्टोन्स में बदलता है। ये कहाँ पर सिक्रीट होता है ट्रिप्सिन? ट्रिप्सिन का सिक्रीशन होता है छोटी आमाशय में गैस्ट्रिक जूस के साथ में। बिलिरुबिन तथा बिलवर्डिन कहाँ पाए जाते हैं? ये आपको पता है, ये बाइल या पित्त का भाग होते हैं। फिर विटामिन्स क्या होते हैं? तो आवश्यक कार्बनिक यौगिक होते हैं जिनका संश्लेषण शरीर में नहीं होता, यानी हमको शरीर ये बाहर बाहर से ही प्राप्त करना होता है। तो इसका ये सही आंसर हो गया। फिर डी एन ए अणु के संयोजन में क्या क्या भाग लेता है? तो पेंटोज शुगर आपको पता है, उसके बाद फास्फोरिक एसिड होता है, पिरिमिडीन और प्यूरिन। तो मतलब इसका बी ऑप्शन सही है, pentose sugar, phosphoric acid, pyrimidine and purines. Trypsin एक ऐसा एंजाइम होता है जो कि क्या करता है? ट्रिप्सिन क्या करता है? ग्रहणी या डिओडेनम में क्षारीय माध्यम में प्रोटीन को तोड़ता है। ट्रिप्सिन वैसे भी प्रोटीन के पाचन में करता है, लेकिन यहाँ पर क्षारीय माध्यम स्पेशली पूछा गया है क्योंकि मुख से ही शुरुआत होती है एसिडिक मीडियम में, लेकिन जब डिओडेनम में आने पर बाइल उसमें मिल जाता है तो उसके बाद माध्यम क्षारीय हो जाता है, तो उसके बाद ग्रहणी में क्षारीय माध्यम में ही भोजन पहुंचता है। पित्त का प्रमुख कार्य क्या होता है? तो पाचन के लिए वसा का इमल्सीकरण करना। बाकी पित्त में आप जानते हैं कोई भी डाइजेस्टिव एंजाइम नहीं पाता पाया जाता है, तो ये वसा का इमल्सिफिकेशन करने में मदद करता है। वह अंग जिसमें प्रोटीन्स का पाचन पूरा होता है, तो आपको पता है कि छोटी आंत में जाकर प्रोटीन का पाचन पूरा हो जाता है, तो यहाँ छोटी आंत स्पेशली नहीं दिया तो बड़ी मतलब आंत में यहाँ पर आंसर लग जाएगा। फिर किस रूप में पची हुई प्रोटीन्स का शरीर में और संचरण होता है तो प्रोटीन की जो बेसिक इकाई होती है आप जानते हैं अमीनो एसिड, तो प्रोटीन से अमीनो एसिड में टूट जाता है, तब उसके बाद पूरी तरह से वो हमारी ब्लड स्ट्रीम में मिल जाता है। कौन सा पदार्थ शरीर की वृद्धि और नई कोशिकाओं के निर्माण के लिए सबसे आवश्यक है? Protein, no doubt. आंतरीय एपिथेलियम द्वारा स्रावित हार्मोन कोलिसिस्टोकाइनिन का क्या कार्य है? तो ये क्या करता है? पित्ताशय के संकुचन का प्रेरण करता है, बिल्कुल सही है। अग्नाशय रस के स्रावण का प्रेरणा करता है, दोनों सही है, तो इसलिए जो है इसका सी ऑप्शन दोनों सही वाला सही लग जाएगा। फिर लार का टायलिन एंजाइम किस माध्यम में क्रियाशील होता है? तो ये हल्का अम्लीय होता है। आ, आपने देखा होगा इसका पी एच था सिक्स पॉइंट एट, तो हल्का अम्लीय है क्योंकि सेवन न्यूट्रल होता है, सेवन से नीचे जिस तरह जितना जितना नीचे जाते जाएंगे एसिडिटी बढ़ती जाएगी। आमाशय की दीवार की पेशी संकुचन क्या कहलाता है? तो पेरिस्टालसिस कहलाता है, मैंने बहुत बार बताया पिछले वीडियोस में। इन्वर्टेज एंजाइम किसे किसमें बदलता है? तो इन्वर्टेज जो होता है सुक्रोज को ग्लूकोज और फ्रक्टोज में बदलता है, सुक्रोज को ग्लूकोज और फ्रक्टोज में बदलता है। आमाशय में भोजन के जीवाणु को कौन नष्ट करता है? तो H C L. H C L का स्रावण आमाशय में ही होता है और हानिकारक जीवाणुओं को नष्ट कर देता है। फिर किसके द्वारा टिप्स ट्रिप्सिनोजन एंजाइम का स्रावण होता है? तो आप जानते हैं पैनक्रियाज द्वारा जो पैनक्रियाटिक जूस निकाला जाता है उसके उसमें जो है इसका स्रावण होता है। फिर पाचन क्या होता है, यानी पाचन क्रिया के बारे में पूछा गया है। तो अविसरणशील मतलब अनएब्जॉर्ब एब्जॉर्बेबल भोजन कणों को एब्जॉर्बेबल घटकों में तोड़ना, ये पाचन की परिभाषा दी जा सकती है। मनुष्य की आंत में अवशोषित वसीय अम्ल एवं मोनोसैकेराइड रुधिर में पहुंचने से पहले कहाँ पहुंचते हैं? तो ये जो फैट का प्रोडक्ट होता है, फैट के प्रोडक्ट कौन कौन से होते हैं? फैट का जब पाचन होता है तो एक तो फैटी एसिड बनता है और दूसरा ग्लिसरॉल बनता है। तो ये दोनों कहाँ पर अवशोषित किए जाते हैं? तो ये लिम्फ लिम्फ वेसल्स द्वारा इनका अवशोषण किया जाता है। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस है, कहीं इसमें आप जो है विलाई ना लगा दीजिएगा क्योंकि विलाई में जो है ग्लूकोज का अवशोषण होता है मुख्यतः जो है। फिर एस्टर बंधों के टूटने पर किसका पाचन होता है? तो एस्टर बॉन्ड किसमें पाए जाते हैं? वसा। अस्थायी दांतों की कुल कितनी संख्या होती है? अस्थायी दांत जो होते हैं मैंने पहले ही लेक्चर में बताया तो ये ट्वेंटी होते हैं जो बचपन से ही होते हैं, उसके बाद जो है वो एक बार गिरते हैं और उसके बाद फिर एडल्ट में थर्टी टू दांत या टीथ पाए जाते हैं। फिर स्थायी दांतों के क्रम में मध्य में पार्श्व की ओर किस प्रकार होता है, मतलब बीस से अगर चलें तो सबसे पहले हाँ, इसमें ऑप्शन देख लेते हैं। जैसा कि मैंने बताया था formula I, I for incisor, तो इंसाइजर कितने होते हैं, टू बाई टू होते हैं। फिर एक कैनाइन होता है, सी वन बाई वन होता है, दो प्रीमोलर यानी पी जो है टू बाई टू लिखा जाएगा, और molar M three by three. तो ये ह्यूमन डेंटल फार्मूला है जिसका मैंने डिस्क्रिप्शन आपको फर्स्ट लेक्चर में दिया था। तो इस तरह से ये सही हो जाएगा। ये एक जबड़े के दांतों की संरचना होती है जो सोलह दांत हो गए, और इसी को जब दोनों जबड़ों से गुणा कर दिया जाएगा तो ये बत्तीस दांत टोटल ह्यूमन के हो जाएंगे। ग्रसनी में ऊतकों और गलतुंडिका या फीक फॉक के स्तंभों के मध्य लसिका ऊतक का पिंड जो होता है उसको क्या कहते हैं? तो इसको टॉन्सिल कहते हैं। आपको पता है जब आपको सर्दी जुकाम हो जाता है तो कहते हैं गले जो हमारा टॉन्सिल है वो बढ़ गया है, उसके कारण गले में बहुत ही दिक्कत होती है जब वो एबनॉर्मल साइज का हो जाता है। पोषण नाल कहाँ से प्रारंभ होती है? पोषण नाल का मतलब alimentary canal, तो जाहिर है कहाँ से शुरू होगी, मुख से शुरू होगी। फिर सुमेलन करना है, पेप्सिन मिलाइए पेप्सिन को प्रोटीन के साथ, तो प्रोटीन को पेप्टोन में बदलना ये पेप्सिन का काम होता है। रेनिन क्या करता है? रेनिन आप जानते हैं कि दूध दूध के केसीन प्रोटीन में वर्क करता है, तो कैनिस केसिनोजेनिक प्रोटीन से केसीन में बदलना। फिर ग्रहणी में क्या होता है? ग्रहणी के संबंध में इसमें क्या दिया है? छोटी आंत का आरंभ ग्रहणी से होता है, मतलब आमाशय के बाद सबसे पहले ग्रहणी पड़ती है और ग्रहणी से ही छोटी आंत का प्रारंभ माना जाता है। फिर पेप्टोन क्या करता है? अमीनो एसिड से बन पेप्टोन जो होता है वो अमीनो एसिड से बने सरलतम कण होते हैं। तो इस प्रकार इसका जो ऑप्शन है वो बी सही हो जाएगा। फिर कसूर कशेरुकियों के आमाशय में मुख्यतः किसका पाचन होता है? तो जो वर्टिब्रेट्स होते हैं उसमें जो है पाचन होता है प्रोटीन्स का। आंत में पहुंचते ही भोजन का मिश्रण सबसे पहले किस तरल में होता है? तो आंत में सबसे पहले जैसे ही आंत में पहुंचता है तो सबसे पहले अग्नाशयी रस उसमें मिल जाता है। अब फिर सुमेलन करना है तो लाइपेज क्या होता है? लाइपेज जो है वसा का पाचन करता है, जैसा कि मैंने पीछे ही बताया और पहले भी बताया है। ट्रिप्सिन जो है प्रोटीन का पाचन करता है, एमाइलेज कार्बोहाइड्रेट के पाचन में इन्वॉल्व होता है और इरेप्सिन जो है पॉलीपेप्टाइड को अमीनो एसिड में तोड़ता है। तो इस प्रकार से इसका विकल्प जो है डी वो सही हो जाएगा। जहां वसाओं, कार्बोहाइड्रेट तथा प्रोटीन्स का पूर्ण पाचन हो जाता है, तो पूर्ण पाचन कहीं भी आएगा तो छोटी आंत ही उसका आंसर होगा। फिर अब कुछ और लास्ट के क्वेश्चन बचे हैं बस। पचे हुए भोजन पदार्थों का अवशोषण मुख्यतः कहाँ पर होता है? छोटी आंत में होता है। बार बार ये क्वेश्चन आ रहा है इसलिए इंपॉर्टेंट है ये। कौन सा पदार्थ पाचन एंजाइम नहीं है? तो एंटीरोगैस्ट्रिन यहाँ पर पाचन एंजाइम नहीं है, बाकी एंटीरोकाइनेज, ट्रिप्सिन, एमाइलेज सब है। इनमें से कौन सा पदार्थ एंजाइम ही नहीं है? तो इसमें से माल्टोज एंजाइम नहीं, क्योंकि माल्टोज क्या है? माल्टोज एक शुगर होता है। फिर आमाशयी स्रावण का अवरोधन करने वाला पदार्थ कौन सा? एंट्रोगैस्ट्रिन है। इनमें से कौन सा पदार्थ प्लाज्मा प्रोटीन नहीं है? तो हिपैरिन जो है प्लाज्मा प्रोटीन नहीं है। बाकी एल्ब्यूमिन, प्रोथ्रोम्बिन और फाइब्रिनोजन जिनका जो है रक्त का थप्पा जमने में, जो ब्लड क्लॉटिंग में इनका रोल होता है, तो इसलिए वो है। हिपैरिन जो है प्लाज्मा का प्रोटीन नहीं, जो ये दूसरा प्रोटीन है। शक्कर को ग्लूकोज और फ्रुक्टोज में हाइड्रोलाइज करने वाले एंजाइम का क्या नाम है? यहाँ शक्कर का मतलब शुगर है, तो इन्वर्टेज जो होता है वो ग्लूकोज और फ्रक्टोज में जो है तोड़ देता है किसको? शर्करा को। जिस बीमारी में रक्त में शर्करा का स्तर बढ़ जाता है उसको क्या कहते हैं? तो डायबिटीज़ मेलिटस कहते हैं। और डायबिटीज़ इंसिपिडस में क्या होता है? इसमें जो है ग्लूकोज का लेवल घटता है, इसमें ग्लूकोज का लेवल या शर्करा का लेवल बढ़ जाता है। दूध को पचाने के लिए आवश्यक एंजाइम जो होता है रेनिन और लैक्टेज मानव शरीर में कितने वर्ष की आयु में समाप्त हो जाता है? तो आठ साल की आयु तक ये इसका सिक्रीशन होता है रेगुलरली, उसके बाद ये समाप्त हो जाता है।